नमस्कार, जय Hind. Dear friends, 90 days free spoken English course में आपका स्वागत है। आज है डे 36 और मैं आपको सिखाऊंगा पास्ट इनडेफिनिट टेंस। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। एंड I am sure इस सेशन को यदि आप अंत तक देखेंगे तो पास्ट इनडेफिनिट टेंस बहुत अच्छे से सीख जाएंगे। साथ में प्रैक्टिकल स्पोकन यूजेज मैं आपको सिखाऊंगा कि इनको प्रैक्टिकली इंग्लिश में कैसे यूज करना है। ये आपकी मदद राइटिंग स्किल के लिए भी बहुत अच्छे से करेगा।
घर बैठे बिना कोचिंग, फ्री ऑफ कॉस्ट, मात्र 90 दिनों में अंग्रेजी बोलना सीखे, स्मार्ट एंड कॉन्फिडेंट बने। With activity based on L S R W technique. Step by step अंग्रेजी सीखने के लिए कृपया हमारे YouTube channel my career doctor के playlist 90 days free spoken English course अवश्य विजिट करें। स्टडी मटेरियल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। ऑनलाइन या ऑफलाइन पेड कोर्स के लिए दिए गए नंबर या एड्रेस पर कांटेक्ट करें।
जैसा कि हम आपसे अक्सर कहते हैं कि एक स्पीकिंग इंग्लिश पार्टनर आपके पास जरूर होना चाहिए। पर डे आप रीडिंग की हैबिट जरूर डालें, लाउडली बोल बोल कर चीज़ों को पढ़ें। एक अच्छी किताब का नाम मैं अंत में आपको बता दूंगा जिससे आप इंग्लिश सीख सकते हैं, और एक साथ में एक अच्छे वीडियो का नाम, एक अच्छे मूवी का नाम। लेकिन स्पीकिंग इंग्लिश पार्टनर के साथ आप जो कुछ भी सीखते हैं उसे बोलकर सुनकर प्रैक्टिस कीजिए, एक दूसरे में बात करके जो कुछ भी मैं आपको सिखा रहा हूं। हमारे Telegram channel my career doctor को अवश्य ज्वाइन कर ले, वहां सैटरडे और संडे को हम फ्री में आपकी स्पीकिंग इंग्लिश की प्रैक्टिस करवाते हैं। हम आपको पर डे एक प्रोवर्ब ही सिखाते हैं और आज का प्रोवर्ब है living from hand to mouth, यानी रोज कुआं खोदना, रोज पानी पीना। कहने का मतलब रोज मेहनत करना और जो पैसे आए उससे अपनी जीवन चलाना, रोज कोई काम करना और उससे इंस्टेंट आपको फायदा होना जिससे कि आपका काम चल सके। तो living from hand to mouth. I am nowadays what I am doing is I am just living from hand to mouth. रोज कुआं खोदता हूँ, रोज पानी भरता हूँ, रोज मेहनत करता हूँ, रोज पैसे आते हैं, नहीं करता हूँ, रोज पैसे नहीं आते हैं। देखिए, पास्ट इनडेफिनिट टेंस में दो चीज होती है। पहले तो आप इसके डेफिनेशन को जान लीजिए, ये होता क्या है। वंस यू अंडरस्टैंड दिस ना, तो फिर आप जान पाएंगे, अ, दो जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में। देखिए, पास्ट इनडेफिनिट का मतलब होता है इट इज यूज्ड। आपको मैंने जब प्रेजेंट परफेक्ट पढ़ाया था उसको ध्यान से देख लीजिए, आई बटन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा कि प्रेजेंट परफेक्ट की थोड़ी सी पास्ट से सिमिलैरिटी होती है। अगर मैं डीप में बात करूंगा फिर बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो आप आई बटन पे क्लिक करके ना प्रेजेंट परफेक्ट को एक बार जरूर पढ़ लें। तो पास्ट इनडेफिनिट टेंस का मतलब होता है it is used principally to describe events in the past और when action took place in the past at a particular time. यानी पास्ट में जब कोई एक्शन हो तो हम उसको पास्ट इनडेफिनिट टेंस में समझते हैं। वैसे हिंदी की जरूरत नहीं होगी, लेकिन फिर भी यदि आपको है तो अंत में आ या ए ई ओ उ what ever it is. अच्छा देखिए, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, जरा इसको समझने की कोशिश कीजिएगा लॉजिकली। प्रेजेंट तीन है, एक है आपका P R E S E N T, present indefinite, D E F I N I T E. दूसरा है past in D E F I N I T E. Past indefinite में ना हम दो चीजों को लेते हैं, एक जो action took place in past, action took place in past, और दूसरा है कि repetitive action, R E P E T A, repetitive action. इसको जरा ध्यान से समझना बाबू। ये है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस जिसमें normally action takes place, action takes place कब होता है ये? या तो एट द मोमेंट और ऑलवेज, राइट। देखिए इसका जो फॉर्मूला होता है ये होता है सब, ये मैंने आपको पढ़ा दिया है लेकिन एक बार कंपैरेटिव स्टडी आपको करवा देता हूं। V one S oblique E S plus object, लेकिन इसका फॉर्मूला होता है, पास्ट की बात है तो वर्ब की सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, और इसका फॉर्मूला होता है subject plus, uh, used to plus, uh, V one plus object, और यूज्ड टू के बदले कई जगह आप वुड भी देखेंगे, राइट। तो नॉर्मली जब कोई कार्य हम करते हैं, एक्शन हम करते हैं, या तो अभी या हमेशा के सेंस में, एट द मोमेंट और ऑलवेज, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट। जैसे मैं आपको पढ़ाता हूं, मैं पढ़ाता हूं, मैं पढ़ाता हूं या पढ़ाया करता हूं, या पढ़ाया करता हूं, मैं पढ़ाता हूं या पढ़ाया करता हूं। अगला क्या है, मैंने पढ़ा दिया, मैंने पढ़ा दिया। और तीसरा क्या है कि मैं पढ़ाता था, मैं पढ़ाता था। ध्यान से देखिएगा, पास्ट इंड, ये तो मैं आपको पढ़ा, मैं पढ़ाता हूं या पढ़ाया करता हूं, दोनों की इंग्लिश क्या हो जाएगी? I teach, I used to teach या आई यूज्ड टू टीच नहीं होगा, क्योंकि इसको देखकर आप थोड़े कंफ्यूज होंगे। वह आता है या आया करता है, ही कम्स। नॉर्मली रूटीन और हैबिट की हम बात कर रहे हैं। Action takes place at the moment और ऑलवेज एज ए रूटीन हैबिट। तो पास्ट में जब रूटीन हो या रिपीटेटिव एक्शन हो तो उसके लिए ये फॉर्मूला होता है, प्रेजेंट में हो तो नॉर्मली। मैंने पढ़ा दिया यानी पढ़ाने का काम हो गया, तो इसकी इंग्लिश क्या हो जाएगी? आई टॉट, वर्ब की सेकेंड फॉर्म। और मैं पढ़ाता था, तो सर इसकी भी इंग्लिश आई टॉट नहीं बाबू। पास्ट में यानी देखिए सेंस पर ध्यान दीजिएगा, मैं पढ़ाता हूं आई टीच, मैं पढ़ाता हूं आई टीच, अ, मैं पढ़ाता हूं आई टीच, मैंने पढ़ा दिया यानी पढ़ाने का काम फिनिश, तो आई टॉट। और मैं पढ़ाता था यानी पास्ट में एक पर्टिकुलर टाइम पर मैं आपको पढ़ाने का काम करता था, उसकी इंग्लिश क्या हो जाएगी? आई, आई Used to teach, I used to teach, I used to teach, I used to teach, I used to teach. ऐसा क्यों? पास्ट में जब रिपीटेटिव एक्शन हो ना, जैसे देखिए, वह खाना आठ बजे खाते हैं या वे खाते, ही ईट्स या she eats at eight P M. उसने खाना खा लिया, ही एट। पहले तो आप आठ बजे खाना खाते थे या आप आठ बजे ही खाना खाते थे। सेंस ये होता है कि पास्ट में एक सर्टेन टाइम पे आप एक ही एक्टिविटी बार-बार करते थे। आप मंदिर जाते हैं, यू गो टू टेम्पल, या क्या आप जाते हैं, तो इसकी इंग्लिश होगी do you go to temple. आप मंदिर चले गए, यू वेंट टू टेम्पल या did you go to temple. आप मंदिर जाते थे, you used to go to temple. ये मैं आपको अच्छे से विस्तार में पढ़ाऊंगा, लेकिन फिलहाल चूंकि पास्ट इंडेफिनिट का हम चूंकि अलग से इसका सेक्शन हम आपको पढ़ाएंगे मॉडल्स में, तो चूंकि पास्ट इंडेफिनिट अभी आपको मैं पढ़ा रहा हूं और ये दोनों चीजें रिलेटेड है, तो मैंने सोचा कि मैं इसको ना अच्छे से आपको हाईलाइट कर दूं। अगर मैं हाईलाइट कर दूंगा तो आप चीजों को समझ जाएंगे। तो आई टॉट और आई यूज्ड टू टीच, अब यहां पर वुड कब आता है? तो पास्ट की एक्टिविटी को जब आप बार-बार रिपीट करेंगे ना, तो यूज्ड टू के बदले हम वुड को पिक करते हैं। जैसे कि मैं सुबह पांच बजे उठता हूं, तो I get up at five A M in the morning. कल मैं पांच बजे उठा, I got up at five A M yesterday. पहले मैं छह बजे उठता था, यानी पहले एक सर्टेन टाइम पर छह बजे मैं उठा करता था, तो I used to get up at six o'clock और उठने के बाद दो गिलास गर्म पानी पीता था। I would take two glasses lukewarm water. तो पहले तो मैंने यूज्ड टू बोला, उसके बाद जब जितनी बार मैं उसको रिपीट करूंगा वुड वुड वुड। तो मुझे उम्मीद है कि ये तीनों कॉन्सेप्ट आप समझ गए हैं अच्छे से। और मैं एक अगला एग्जाम्पल ले लेता हूं। वह मुझे डांटता है तो, या डांटती है, तो ही और she, he scolds me, he scolds me. उसने मुझे डांट दिया तो ही या फिर she scold, S C O L D E D, scolded me. और वह मुझे डांटता था, ही यानी पास्ट में एक सर्टेन टाइम पर वो मुझे डांटा करते थे, डांटता था या डांटा करते थे। बस हमको ये देखना है रिपीटेटिव एक्शन और एक्शन रूटीन ऑफ पास्ट, ये दो चीज आपको ध्यान रखना है। तो ही यूज्ड टू स्कोल्डेड नहीं, स्कोल्ड मी, यूज्ड टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। Because I would commit mistakes, क्योंकि मैं गलतियां करता था, because I would commit mistakes. तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको समझ में आ गया और आपने स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा, नहीं तो आप जाकर लिख लीजिए। तो देखिए, जो पास्ट इनडेफिनिट टेंस है जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया, पास्ट इंडेफिनिट टेंस की action took place in past. Formula क्या होता है अफर्मेटिव का? सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकेंड फॉर्म, ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड्स। अगर इसमें इन्फिनिट, जैसे वह चला गया तो वह चला गया। अब अगला है वह पढ़ाई करने चला गया तो वह पढ़ाई करने चला गया। क्या करने? पढ़ाई करने। तो वह चला गया तो ही वेंट, और वह पढ़ाई करने चला गया तो ही वेंट, इन्फिनिटिव आ जाएगा। To study. Don't speak loudly Arya. He went, वह गो आउटसाइड, वह चला गया तो ही वेंट, क्लोज द गेट। और वह पढ़ाई करने चला गया तो he went to study, he went to study. वह चला गया क्या करने? पढ़ाई करने, तो he went to study, to study. तो जैसे अब देख सेकेंड फॉर्मूला क्या है? सब्जेक्ट प्लस वांटेड होगा या ट्राइड। वह जाना चाहा तो ही वांट, वह चला गया ही वेंट, और वह जाना चाहा तो ही वांटेड। वर्ब को second form to go, infinitive का मतलब टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होता है प्लस अदर वर्ड्स। दो फॉर्मूला आपके सामने है। अभी हम आगे बढ़ते हैं और कुछ एग्जाम्पल्स पहले देख लेते हैं। मैंने खाया तो आई, मैं खाता हूं आई ईट, मैंने खाया आई एट, और पहले मैं बहुत खाता था तो I used to eat a lot earlier, I used to eat a lot earlier. Julie गई, ये जूली गई थी, जूली वेंट। बच्चे गए, द चिल्ड्रन वेंट, चूंकि हम जानते हैं इसीलिए द चिल्ड्रन। आग लगी, a fire broke out, break out का मतलब लगना, आ, लगना, और फायर ब्रोक आउट मीन्स आग लग गई। वह स्कूल गया, ही वेंट टू स्कूल। वह स्कूल जाता है तो ही गोज टू स्कूल, और वह स्कूल गया या चला गया यानी जाने का काम हो गया तो ही वेंट टू स्कूल। वह मेरे पास आया तो he came to me, he came to me, he came to me. उसने एक चिट्ठी लिखी थी तो ही रोट, वह चिट्ठी लिखता है तो ही राइट्स अ लेटर। उसने एक चिट्ठी लिखी थी तो he wrote a letter, he wrote a letter, he wrote a letter. Dasharath Ayodhya में राज करते थे, दशरथ रेंड, रेन मीन्स राज करना, R E I G N, तो पास्ट क्या हो जाएगा? रेंड इन अयोध्या। वर्ब भी मैंने आपको पढ़ा दिया, उसे आप जरूर देख लें। जीतू ने जाना चाहा, देखिए जीतू चला गया तो जीतू वेंट, और जीतू जाना चाहा जो फॉर्मूला सिखाया था, Jeetu wanted to go infinitive है। जीतू ने पटना जाना चाहा तो Jeetu wanted to go to Patna, Jeetu wanted to go to Patna. उसने मैच जीतने की कोशिश की, ही ट्राइड, उसने कोशिश की तो ही ट्राइड, क्या जीतने की? मैच जीतने की, टू विन द मैच। वह एक डॉक्टर बनना चाहता था, he wanted to become a doctor.
राइट, अगर पास्ट में एक्टिविटी रिपीट हो तब तो यूज्ड टू बोलेंगे, लेकिन ये उसकी इच्छा थी पास्ट में, इसलिए he wanted to become a doctor. वह मुझसे मिलने आया था। अच्छा, वह मिलने आया तो ही केम टू मीट, और मुझसे तो ही केम, वह क्या करने आया था? आया था क्या करने? मिलने, टू सी मी। सी का मतलब मिलना, देखना, समझना, सारी चीज। ओ आई सी, मैं समझता हूं। ओ आई कैन सी, मैं समझ सकता हूं। अब ये एग्जाम्पल्स हैं, सॉरी एक्सरसाइजेज हैं, इनकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वैसे स्टडी मटेरियल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, टू फोर्टी नाइन रुपीज़ केवल उसकी कॉस्ट है, आप उसे ले सकते हैं, पढ़िए और बनाइए। सोनम पटना गए थे, तो सोनम वेंट टू पटना, मैंने उसे चाहा था। I liked her, I loved her या I loved him. Jeetu school गया, जीतू वेंट टू स्कूल। बच्चे घर आए, children came home, to home नहीं बोलते। इस तरीके से नीचे वर्ड्स भी है, आप इन्हें बना लेंगे। उसने अवहेलना करने की कोशिश की तो he tried, he tried to disrespect, he tried to disrespect, he tried to disrespect, he tried to ignore, he tried to avoid. अगला देखिए, अगर आप नेगेटिव बनाएंगे, जैसे प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस में एफर्मेटिव के साथ तो एस और ई एस होता है, लेकिन नेगेटिव में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक वैसे ही सब्जेक्ट प्लस डिड नॉट और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नेगेटिव में। जैसे वह चला गया तो ही वेंट, हम क्या बोलते हैं बाबू? He went. और वह नहीं गया तो इसकी इंग्लिश क्या हो जाएगी? ही डिडंट गो। वह चला गया तो ही वेंट, और वह नहीं गया तो इसकी इंग्लिश क्या होगी? ही डिडंट गो। वह चला गया तो ही वेंट, और वह नहीं गया तो इसकी इंग्लिश क्या होगी? He didn't go, he didn't go, he didn't go. आई बात समझ में आपको? तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यहां सेकेंड फॉर्म, जैसे वह जाता है तो ही गोज, नहीं जाता है तो ही डजंट गो। तो उसने नहीं खाया तो ही डिड नॉट या डिडंट ईट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। मैंने नहीं पढ़ा, I didn't read. तुमने नहीं खाया, यू डिड नॉट ईट या यू डिडंट ईट। वे मेरी मदद करना नहीं चाहते थे, उसने मेरी मदद की तो ही हेल्प्ड मी, और वह मेरी मदद करना चाहता था तो he wanted to help me. Negative, he didn't want to help me, मेरी मदद नहीं करना चाहते थे। वे तो या तो दे बोलिए, एक से ज्यादा है तो एक है तो ही या शी, वैसे आप दे भी बोल सकते हैं स्पोकन में। They did not want to help, अब वांटेड नहीं बोलेंगे बाबू, वांट। तुम उसे मारना नहीं चाहते थे तो you did not want to kill him, you did not want to kill him, you did not want to kill him.
तुम उसे मारना चाहते थे तो you wanted to kill him. अब ये चेक द रिकॉर्डिंग. अब ये जो है आपका, मैंने नहीं जाना, I did not know, I did not know. उसने नहीं खाया, ही did not eat. बच्चों ने नहीं खाया, द चिल्ड्रन, द इसलिए चूंकि हमको मालूम है कौन से बच्चे, बच्चे नहीं खाते हैं तो चिल्ड्रन do not eat. अगर नहीं मालूम है चिल्ड्रन, चूंकि हमको मालूम है तो डेफिनेट हो गया ना बाबू आर्टिकल, तो the children did not eat. इस तरीके से आप इसे भी बना लेंगे, राइट। आगे अगर आप सवाल दो तरीके से पूछते हैं, एक जिसका आंसर यस और नो में होता है और जहां सब्जेक्ट के पहले क्या आ जाए, इसे हम इंटेरोगेटिव सेंटेंस कहते हैं, नॉर्मल। और दूसरा होता है डब्ल्यू एच फॉर्म इंटेरोगेटिव, जहां what, why, when. What ये भी है, जैसे क्या तुमने खाया, क्या तुमने खाया। अगला है तुमने क्या खाया, तुमने क्या खाया। देखिए इन दोनों सेंटेंस में मैं आपको समझा रहा हूं क्या है, लेकिन इसमें अगर आपने खाया तो बोलेंगे यस और नहीं खाया तो बोलेंगे नो। इसे यस नो इंटेरोगेटिव भी कहते हैं। और दूसरा सब्जेक्ट जो है तुमने, इसके पहले क्या आया तो वहां what use नहीं करेंगे, यहां पर do does या पास्ट है तो डिड हम पहले ले आएंगे। लेकिन तुमने क्या खाया, यहां एक तो सब्जेक्ट के बाद है और दूसरी इसे W H form interrogative sentence, दोनों इंटेरोगेटिव है। एक जिसका आंसर यस नो में होता है और दूसरा जहां डब्ल्यू एच फॉर्म का आप इस्तेमाल करते हैं। तो यहां पे हो जाएगा what did you eat. आई बात समझ में आपको? तो सवाल को देखना है, सोचना है, समझना है और तब आपको प्रैक्टिस इसकी करनी है। तो क्या आपने कोशिश की, तो did you try, did you try. क्या जीतू के पिता ने जीतू को पीटा, did Jeetu's father beat Jeetu, did Jeetu's father beat Jeetu, did Jeetu's father beat Jeetu. क्या जीतू के पिता ने जीतू को, did Jeetu's father beat, verb की फर्स्ट फॉर्म ही यूज करेंगे। क्या मोहन पढ़ना चाहता, देखिए मोहन इसको ऐसे बनाइए, मोहन पढ़ना चाहता था तो Mohan wanted to study, read भी बोल सकते, स्टडी एक ब्रॉड सेंस में होता है, पढ़ाई करना, रिसर्च करना, स्टडी करना, विश्लेषण करना, रीड मीन्स केवल रीडिंग देना। तो जीतू आ, मोहन पढ़ना चाहता था, Mohan wanted to study, negative, Mohan did not या डिडंट वांट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म टू स्टडी। क्या मोहन पढ़ना चाहता था, तो डिड मोहन, वांटेड मोहन नहीं बोलेंगे, डिड पहले आ जाएगा ना, क्या इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, मोहन सब्जेक्ट आ जाएगा, वांट दिख रहा है ना, डिड के बाद सब्जेक्ट नेगेटिव है तो not verb की फर्स्ट फॉर्म फिर ऑब्जेक्ट। तो did Mohan want to read या फिर स्टडी। क्या मोहन ने यह काम नहीं करना चाहा, तो did Mohan not, वांट या डिडंट एक साथ बोलेंगे तो या तो डिड मोहन बोलिए, डिड नॉट नहीं बोलेंगे, या डिडंट बोल, डिड नॉट एक साथ नहीं आएगा यहाँ। Didn't Mohan want to do this work और didn't Mohan want to do this work. क्या तुमने गाली नहीं दी? तुमने गाली दी तो यू अब्यूज्ड, तुमने गाली नहीं दी यू डिड नॉट अब्यूज। क्या तुमने गाली दी? डिड यू अब्यूज। क्या तुमने गाली नहीं दी? डिड यू नॉट अब्यूज। अब हम सीखेंगे डब्ल्यू एच फॉर्म इंटेरोगेटिव। पहले जो है आप देख लीजिए, इन सेंटेंसेस को बनाना चाहें आप बना लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या उन्होंने तुम्हारी मदद की? Did he help, did she help. क्या जीतू जाना चाहता था? Did Jeetu want to go. अब डब्ल्यू एच फॉर्म इंटेरोगेटिव में फॉर्मूला क्या हो जाएगा बाबू? सबसे पहले डब्ल्यू एच फॉर्म आ जाएगा और बाद में इंटेरोगेटिव वाला ही रहेगा, लेकिन डिड में डी स्मॉल, फिर सब्जेक्ट नेगेटिव है तो नॉट, वी वन और फिर ऑब्जेक्ट। लड़के स्कूल क्यों नहीं गए? तो क्या हो जाएगा? Why did the boys not go to school, why did the boys not go to school. उसने क्या करना चाहा? What did he want to do, what did he want to do. आपने कैसे परीक्षा की तैयारी की? तो how did you prepare for the examination, how did you prepare for the examination. देखिए आपने परीक्षा की तैयारी की तो यू प्रिपेयर्ड, वर्ब की second form for the examination. आपने परीक्षा की तैयारी, ऐसे बोल बोल कर प्रैक्टिस करो। आपने परीक्षा की तैयारी नहीं की तो you did not prepare for the examination. क्या आपने परीक्षा की तैयारी की? Did you prepare for the examination. क्या आपने परीक्षा की तैयारी नहीं की? Did you not prepare for the examination. आपने क्यों की? तो why did you prepare for the examination. और क्यों नहीं की? तो why did you not prepare for the examination. इस तरीके से आप बोल बोल कर क्या करेंगे, सेंटेंसेस बनाएंगे, आपको ज्यादा बेनिफिट होगा। आ, आपने ध्यान क्यों नहीं, देखिए आपने ध्यान क्यों नहीं, क्या आपने ध्यान दिया? डिड यू पे अटेंशन। क्या आपने ध्यान नहीं दिया? Did you not pay attention. या why didn't you pay attention. आपने ध्यान क्यों नहीं दिया? तो why didn't you pay attention, why didn't you pay attention, why तुम्हारे भाई ने तुम्हें क्यों पीटना चाहा? तो why did your brother want to beat you, why did your brother want to beat you, why did your brother want to beat you. उसने तुम्हें क्या दिया? What did he give you. वह तुमको क्या देता है? ऐसे भी कंपैरेटिव स्टडी कीजिए। What does he give you, उसने तुमको क्या दिया? What did he give you, और वह तुमको क्या देगा? What will he give you. इस तरीके से सेंटेंसेस बनाएंगे। ये आपका पैराग्राफ हो गया, राइट right? और इस पैराग्राफ को भी आप बोल बोल कर लाउडली प्रैक्टिस करेंगे। वैसे स्पीकिंग इंग्लिश पार्टनर हो तो उसके साथ आप बोल के प्रैक्टिस करेंगे। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, पास्ट इंडेफिनिट टेंस को दो भाग में बांट दिया, एक जो जनरली एक्शन हो गया और दूसरा जो होता था, रिपीटेटिव एक्शन ऑफ पास्ट। तो ये अब देख लीजिए। Let's talk about habit and routine of past, यानी रिपीटेटिव एक्शन।
अफर्मेटिव सेंटेंस में formula subject plus used to would, पहली बार जिक्र करेंगे तो यूज्ड टू, उसी एक्शन को रिपीट करेंगे या कुछ और बोलेंगे एक्शन पास्ट की बार बार तो वुड और वर्ब की दोनों कंडीशन में first form. Negative subject plus used not to या वुड not या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या नहीं प्लस ऑब्जेक्ट, या फिर चूंकि पास्ट इंडेफिनिट टेंस है तो did not, और जैसे ही did not use करेंगे तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर यूज्ड टू नहीं होगा, यूज्ड टू, ये ध्यान रखेंगे। एग्जाम्पल, मैं वहां जा, देखिए मैं जाता हूं आई गो, वह जाता है he goes, और वह चला गया he went, और वह जाता था तो he used to go, he used to go या I used not to go. वह धूम्रपान किया करता था, तो यहाँ ही नहीं हो, शी नहीं होगा, क्या होगा, ही यूज्ड टू स्मोक, और नहीं करता था तो he used not to smoke या he did not use, did not होगा तो क्या बोलेंगे, यूज्ड टू स्मोक। वुड जब आप रिपीट करेंगे, कई ग्रामरियन इस चीज को मानते हैं। मैं टहला करता था, आई यूज्ड टू वॉक या I used not to walk या I did not use to walk. वे लोग प्रतिदिन स्कूल जाते, देखिए वे लोग प्रतिदिन स्कूल जाते हैं तो they go to school every day. वे लोग स्कूल चले गए, they went to school, और वे लोग प्रतिदिन स्कूल जाते थे, they used to go to school every day. चूंकि वे लोग पढ़ाई को ही सर्वोपरि मानते थे, because they would consider education as everything. They used not to go to school, they did not use to go to school. तो इस तरीके से आप ये सेंटेंसेस बना लेंगे। मैं पढ़ता था, देखिए मैं पढ़ता हूं, I study, मैंने पढ़ाई कर ली, I studied, और मैं पढ़ता था, आई यूज्ड टू स्टडी, क्योंकि मुझे, आ, मुझे, आ, बहुत मेहनत करना पड़ता था। I had to work very hard, I would study, you know honestly, मैं बहुत मेहनत से पढ़ता था, I would study honestly. इस तरीके से सेंटेंसेस बोल बोल कर आप क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। I am sure जब आप बोल बोल कर प्रैक्टिस करेंगे, ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप इसको समझ जाएंगे। ये मैं आपको मॉडल्स में बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगा। The end. I am sure कि आपको पास्ट इंडेफिनिट टेंस अच्छे से समझ में आ गया। आप इसकी प्रैक्टिस पर डे करेंगे। Uh, जिस किताब का मैं आपको नाम बता रहा हूँ वो है इकिगाई। ये एक जापानीज कॉन्सेप्ट है, एक वर्ड है जहाँ इसका मतलब होता है पर्पस ऑफ लाइफ। बहुत सारे लोग पूछते हैं व्हाट्स योर इकिगाई। बड़ी अच्छी किताब है, इसको पढ़कर इसके समरी आपको मिल जाएंगे हमारे चैनल पर ही, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, आप यूट्यूब पर किसी की भी समरी पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, और फिर इस किताब को पढ़िए, इकिगाई। ऑर्डर कर लीजिए फ्लिपकार्ट के जरिए। एंड I am sure जब आप इसे ऑर्डर करके पढ़ेंगे हार्ड कॉपी में, डिफिकल्ट वर्ड्स को अंडरलाइन कर लीजिए, अच्छा लगेगा, नई चीज़ें आपको जानने को मिलेंगी। मैं भी इस पर एक अच्छी सी समरी बना देता हूँ, वो शेयर कर दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन या आई बटन में, अगर इससे अपलोड करने से पहले बन जाता है, या बाद में आप टाइप कर लीजिएगा Ikigai space my career doctor. तो आप इसको पढ़िएगा, इंग्लिश भी सीखेंगे, वर्ड्स भी सीखेंगे, लाइफ के बारे में आप जानेंगे। और जिस मूवी का मैं जिक्र कर रहा हूँ, इस मूवी को आप ज़रूर देखेंगे।
इसका मैं लिंक ना नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, इसको आप देखिएगा, इसे आपकी इंग्लिश, लेकिन उसको पॉज कर करके आप देखेंगे, जो वर्ड नहीं आए उसको आप लिख लीजिएगा डायरी में, उसके मीनिंग ढूंढ कर आप उसको जानने की कोशिश करेंगे, आप उसे याद करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। And, and whatever you learn today, I'm sure you practice that every day with your friends. If you don't have friends, no worries, you practice it yourself. And when you practice this, you learn a lot of things. So thank you very much for watching and learning. Please write down there in the comment, how is the video today? How much did you learn? Did you know all these things already or not? Jai Hind, Jai Bharat.